प्रतिभा सिंह ने मंडी के सांसद के रूप में आज तीसरी बार लोकसभा में शपथ ले ली है और इस शपथ समारोह में हिमाचल प्रदेश से कांग्रेस पार्टी के सभी गणमान्य व्यक्ति विशेष रूप से जो वीरभद्र सिंह कैंप के मुख्य चेहरे थे मौजूद रहे। अगर हम यहां पर चेहरों की बात करें तो सबसे पहले महिला नेत्री आशा कुमारी, नेता विपक्ष मुकेश अग्निहोत्री, पूर्व मंत्री सुधीर शर्मा, विधायक और प्रतिभा सिंह के बेटे विक्रमादित्य सिंह, ठाकुर कौल सिंह, पूर्व मंत्री और पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सहित सभी बड़े नाम इस शपथ ग्रहण समारोह में हिमाचल प्रदेश से मौजूद रहे। कांग्रेस के लिए शपथ समारोह इसीलिए भी महत्वपूर्ण रहा क्योंकि लगातार पूरे देश में हार के बाद हिमाचल प्रदेश ही एकमात्र ऐसा प्रदेश कांग्रेस पार्टी के लिए निकल कर आया है जहां पर बड़ी जीत भाजपा के खिलाफ कांग्रेस को मिली है। और अब इस जीत के सिलसिले को आगे बढ़ाने के लिए कार्यकर्ताओं के साथ-साथ नेताओं की हौसला अफजाई भी होती रहे और पूरी पार्टी एकजुट होकर आगे बढ़ती रहे। इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए पहले प्रतिभा सिंह ने अपने घर में एक भोज दिया जिसमें ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू सहित प्रदेश के सभी बड़े नेता मौजूद रहे। और अब आज जब शपथ थी तो प्रतिभा सिंह ने स्वयं पार्टी के बहुत से नेताओं को फोन किया और शपथ समारोह का हिस्सा बनने का न्योता भी दिया। बताते चलें कि प्रतिभा सिंह इस बार मंडी लोकसभा से उपचुनाव जीतकर लोकसभा में पहुंची है और मंडी लोकसभा का उपचुनाव इसीलिए भी चर्चित रहा क्योंकि यहाँ पर मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की बड़ी हार प्रतिभा सिंह की जीत के साथ हुई है। और एक तरफ जहां कांग्रेस पार्टी इस समय अपने कार्यकर्ताओं के साथ पूरे प्रदेश में जोश में नजर आ रही है, वहीं भाजपा इस हार के बाद चिंतन और मंथन की मुद्रा में चली गई है। मंडी लोकसभा के उपचुनाव को महत्वपूर्ण उपचुनाव माना जा रहा था और अब जब नतीजे निकल कर आए और कांग्रेस पार्टी की जीत हुई तो ये पार्टी के लिए न सिर्फ प्रदेश में बल्कि राष्ट्रीय स्तर पर उत्साहित करने वाले नतीजे थे। संसद में शीतकालीन सत्र के पहले दिन लोकसभा में दो नए सदस्यों ने निचले सदन की सदस्यता की शपथ ली, जिसमें हिमाचल प्रदेश में मंडी सीट से प्रतिभा सिंह और मध्य प्रदेश के खंडवा सीट से ज्ञानेश्वर पाटिल शामिल हैं। सदन की कार्यवाही शुरू होने पर अध्यक्ष ओम बिरला ने हाल ही में हुए उपचुनाव में निर्वाचित इन नए सदस्यों से शपथ ग्रहण का आग्रह किया। इसके बाद प्रतिभा सिंह और ज्ञानेश्वर पाटिल ने सदस्यता की शपथ ग्रहण की। आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिवंगत वीरभद्र सिंह की पत्नी प्रतिभा सिंह ने कांग्रेस पार्टी से मंडी लोकसभा सीट पर हुए उपचुनाव में जीत दर्ज की थी। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में मंडी सीट से भाजपा के राम स्वरूप शर्मा निर्वाचित हुए थे, जिनके कथित तौर पर खुदकुशी करने के बाद इस सीट पर उपचुनाव हुआ। मध्य प्रदेश की खंडवा लोकसभा सीट से 2019 में निर्वाचित हुए नंद कुमार सिंह चौहान के निधन के कारण इस सीट पर उपचुनाव हुआ, जिसमें भाजपा के ज्ञानेश्वर पाटिल ने जीत दर्ज की है।